कॉंग्रिस के राष्ट्र धक्ष राहुल गांदी भी कल प्रदेश के दौरेप पर रहेंगे चोमु उस्तित खेल स्टेडियम में विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे तीन मई को भी राहुल गांदी भरतपूर में एक जनसभा को संबोधित करेंगे चुकि आपको पता है कि प्रदेश में तेरे लोगसभा सीटों पर मतदान हो चुके है और बारे लोगसभा सीटों पर 6 मई को मतदान होने हैं और इसी के तहट शेश बारे लोगसभा सीटों की कवायद में दोनों ही पार्टियां लगतार दोरे कर रही हैं के तहट कॉंग्रेस के राष्ट्र अधक्ष राहुल गांधी का भी कल प्रदेश में दौरा रहेगा और चोमु इस्तित खेल स्टेडियम मैदान में के विशाल जनसभा को संबोधित करने का कारिक्रम है राहुल गांधी कल प्रदेश के दौरे पर रहेंगे और चोमु इस्तित खेल स्टेडियम मैदान में विशाल जनसभा को संबोधित कर कॉंग्रेस के पक्ष में जनता से मतदान करने की अपील करेंगे लोगसभा चुनाओ 2019 के दंगल में हर कोई अपनी पार्टी के लिए राजस्तान से मिशन 25 को पूरा करने में जुटा है और इसी के तहत शेश 12 लोगसभा सीटों पर मारवाड में सियासत को साधने कल कॉंग्रेस के राश्च धक्ष राहूल गांधी भी प्रदेश के दौरे पर रहेंगे और चोमो इस्तित खेल स्टेडियम मैदान में एक विशाल जनसभा को संबोधित करते नज़र आएंगे और वहीं इसके बाद 3 मई को राहूल गांधी का एक और प्रदेश में दौरा है कल प्रदेश में दौरे पर रहेंगे कॉंग्रेस के राश्च धक्ष राहूल गांधी और इसके बाद 3 मई को भरतूर में भी एक विशाल जनसभा को संबोधित करने का कारेकरम चुकि राजस्थान में 13 लोकसभा सीटों पर मतदान 29 अप्रेल को संपन हो चुके हैं और अशेश 12 लोकसभा सीटों पर 6 मई को मतदान होने हैं और इसी के तहत चुनावी दोरे लगतार जारी है और कल एक बाफिर से राहुल गान्दी प्रदेश के दोरे पर रहेंगे और चो मुश्तीत खेल स्टेडियम मैदान में एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे